Hello everyone, Good morning to everybody, Combined Steady Point YouTube channel कर, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ, स्वागत है आपका आज के हमारे YouTube सेशन में, पढ़ापट से सभी क्लास में लाइड जुड़े हैं, क्लास जो है बिल्कुल शुरू हो गई है, और आज के क्लास में हम लोग करने जा रहे हैं, ब्लोक नमबर थर्ड Office Management के जो हमारी क्लास है, जो लगातार चली होई है, और जिसमें हम लोग अपनी रिवीजन कर रहे हैं, तो उसी रिवीजन को हम आगे बढ़ाते हुए, आज के क्लास में ब्लोक नमबर थरी, जो ब्लोक नमबर फूर है, उसको डिसकस करेंगे, ठीक हैं, मैं कोशिश करूँ कि दोनों ब्लोक को आज के एक जी क्लास में रिवाई जब कर सकें, क्योंकि समय थोड़ा कम है हमारे पास, तो आपको भी थोड़ा रिवीजन का टाइम मिलना चाहिए, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए, मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं थोड़ा सा फास्टली जल् तो ब्लोक 3 है, ये क्या कहता है, फाइलिंग, इंडेक्सिंग और पब्लिशिंग, तीन कॉंसेप्ट है, फाइलिंग ओफ डोकिमेंट, इंडेक्सिंग ओफ डोकिमेंट और पब्लिशिंग ओफ डोकिमेंट, और तीनों ही कॉंसेप्ट बहुत इंपोर्टन है, ब्लोक 3 से वैसे ज़्यादा question आने के chances नहीं है, उम्मीदे मुझे थोड़ी कम ही है, क्योंकि इस chapter में से यहां से ज़्यादा short note type question बन सकते हैं, या फिर जो difference based question होते हैं, वो वाले बन सकते हैं, long question आने के chances थोड़ी कम है, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा क्या इसमें से करना है, कौन- बने रहना है, ठीक है, चले, तो सबसे पहले तो unit number seven basically क्या है, filing of the document, document filing का क्या मतलब होता है, सबसे पहले तो meaning जान लीजिए, filing का मतलब क्या है, तो filing का मतलब होता है, भई आप एक, कोई भी आपके पास file है, जैसे एक computer के बात करें, तो आपके पास number of file होती है, तो आपने वो data उसमें store करके रखा हुआ है, तो जो data store करने का एक procedure होता है, उसे हम filing गोलते हैं, similar आपके पास library होती है, इस तरह का room होता है, जहां पर सिरफ और सिरफ books ही होती है, तो वो भी एक storage का method है, तो also it will be a filing, अब आप क्या करते हैं, कोई भी रिपोर्ट हमें बनान होती है, तो report बनाने के लिए, नमबरों pages पर आप सारी important चीज़े जो है, वो note कर लेते हैं, और उस pages को फिर एक क्या कर लेते हैं, stapler कर लेते हैं, या फिर उसको एक file के अंदर डाल देते हैं, ताकि उसको हम, जब हमारा मतलब कि useful हमारे लिए हो, हमें जब भी उसकी जरूर तो, तम उसे use कर पाएं, इस purpose से हम इसको अपने past drive रखते हैं, ठीक, पता है filing का, ये मतलब हुआ, अब meaning and importance में, यहाँ पर हम देख लेते हैं, what is this, तो यहाँ पर कहा गया है, filing is refers to the strong document in a secure place and being able to locate them quickly and conveniently, आपके पास जो document है, या जो pages है, उसको एक secure place पर हम उसे store कर देते हैं, ताकि उससे हम easily conveniently क्या कर पाएं, अपनी चीज़ों को no down कर पाएं, जब भी हमें उसके जरूरत परती है, तो उसके according हम उसमें information को find out कर पाएंगे, ठीक है, तो document जो है, वो आपका less, मतलब उसके chances कम रहते हैं, कि वो misplaced रहेगा, या फिर आपक tear and fear बड़ाग जो case है, वो होगा, वहाँ पर हमें सारी चीज़े, एक systematic तरीके से जो हो मिल पाती है, इसी purpose जाती है, even the government agency are getting the on board and the IRS now accept the digital images or paper copy of the scanned item, that is a cash received bank statement, cancelled check, pay stubs and credit card statements, यानि कि आप यहाँ पर ये लेकर चल रहे हैं, कि हर एक तरीके का जो document है, उसे आप use करेंगे, चाहिए वो cash receipt हो, चाहिए वो bank receipt हो, ठीक है, doubt की glass ना evening में होगी, ठीक है, evening में मैं doubt की glass दोगा, कल भी होगी और आज भी, ओके, तो evening की glass में आप doubt ले ले लेना, अभी मैं पढ़ा लेता हूं, ठीक है, विकोज अगर doubt लेने शुरू करें, तो फिर class ऐसे ही चले जाएगी, क्या clear ने दिख रहा है, आप first one हो जिसने ये बात बुर लिए, एक बार अपने end से jack out कर लो, reconnect करने की कोशिश करो, फिर आपको clear दिखेगा, मुझे नहीं लगता कि invisible होगा कुछ भी, सब कुछ okay होना च अब हम बात कर लेते हैं, what are the essential of a good filing system, किस तरह से हम अपने filing system को अच्छा बना सकते हैं, या उसमें essential क्या है, तो सबसे पहले है, simplicity, यानि कि आपका जो arrangement है, वो इस तरीके से होना है, ठीक है, simplicity क्या है, simple, यानि कि आपका जो employee है, उसको easily operate कर पाएं, उसे उसको समझने में कोई मुश्किल ना हो, तो इस तरह से हमें filing system को बनाना है, accessible, यानि कि आप इस तरह से location ढूंड़िए, जहां पर सारी file को easily हम क्या कर पाएं, store कर पाएं, तो easily locatable आपका वो होना चाहिए, compactness, यानि कि reasonable space आपका होना चाहिए है, large space हमें जो वो need होती है, ताकि हम अपनी सारी के सारी file को अच्छे तेरे से store करके रख सकें, और उसमें मतलब कि chances कम हो कि हमारा कोई भी file interrupt हो जाए, या misplace हो जाए, इस तरह का, तो उसके according लिए हम इसको क्या करेंगे, तैयार करेंगे, आगी है economy, cost जो है बिल्कुल economical होनी चाहिए, ज्यादा cost हमारी इसमें ना हो, इस बात का भी ध्यान हमें रखना पड़ता है, good morning, economy हो गया, flexible मतलब कि आप इसमें हर एक तरह की activity को expand करके लिखते हैं, तो organization में मतलब कि बाकी सारी activity को करते हुए, आप filing system को इस तरीके से install करिए, ताकि document को arrange करना बहुत ही easy हो जाए, easily हमारे जो employee है file को locate कर पाए, safety का खास ख्याल इसमें रखना होता है, कि हमारा जो asset है, उसमें कीडे मों कोड़े तो ना लग गए हो, आसपास मतलब इसका भी ज्यान रखना होगा, कि चूंहों ने पताल चला कि चूंहों ने अपनानी file सारी खागे, इस तरह की चीज़े भी नहीं होनी चाहिए, retention होना चाहिए, well-defined policy होनी चाहिए है, for the discarding paper, कहीं बार क्या होता है, कि ये paper खराबर, उसके साथ काम का paper भी अपने फार दिया है, तो एक अलग place आपका होना चाहिए, जिसमें आप discarding paper और record को रख पाओ, classification होना चाहिए, so that कि जो bulky files हैं, उसको हम avoid कर पाएं, ठीक, उसके बाद है office filing procedure, तो procedure simple है, आपको पहले से ही organization में define pattern होता है, आप easily उसको कर पाते हैं, retention होता है ध्यान देना, retention होता है to be attention something, किसी चीज़ के उपर attention देना, उससे बोल देते हैं, अब यहाँ पर हमारे पास दो तरह के system हो सकते हैं, एक होता है centralized, और एक होता है decentralized, जब हम centralized की बात करेंगे, तो यहाँ पर सारा जो decision power है, वो किसके हाथ में होती है, एक head office के हाथ में होती है, और head office जो है, वो command करता है, कि जो file वगरा है, वो किस तरीके से store की जाएंगी, और जो execute, उसमें एक specialist person को रखा जाता है, ताकि file है हमारी misplaced ना हो, तो इस तरह की चीज़े इसमें होती है, एपल जो है इसका सबसे बड़ा example है, गुड मॉर्निंग तैनु जी, critical decision, एपल इस एन example of a business, with a centralized management structure, ठीक है, एपल एक ऐसा business है, centralized business है, जहां पर अगर हम बात करें, तो CEO है जो एपल का, वही पूरी तरह से responsible है, to do the filing of the document, इसके बाद अगर हम बात करें, इसके advantage की, तो यहां किसी तरह का duplication involved नहीं है, storage space का आपका अच्छे तरीके से utilization हो सकता है, आप अपने document को अच्छे से locate कर पाऊगे, और storage capacity को utilize करना easy रहता है, दूसरी तरफ हमारे पास है decentralized system, इसमें क्या है, network offer a wide range of benefit over the more conventional centralized network, क्या clear नहीं हुआ, जहां पर centralized का मतब होता है, भी एक particular authority, सारा का सारा काम करें, यानि जैसे की chief executive officer के control में सारा filing system है, बट decentralized में क्या होता है, हर एक व्यक्ति जो है वो अपने according to document को place up करता है, वो decentralized होगा, जहां पर किसी तरह का reliability ना हूँ, centralized network जो होता है, उसमें privacy maintain रहती है, हर कोई मतब उस office record में नहीं जा सकता, ठीक है, आपको special permission की जुरूरत होती है, बट decentralized के अंदर ऐसा नहीं है, हर कोई जो है वो record room में जा सकता है, अपने accordingly, अपनी convenient के according उन फाइलों को store कर सकता है, तो decentralized हो गया, इसमें coordination नहीं होता है, resource wastage हो सकती है, जो बड़ी-बड़ी organization है, वो इस तरह के system को neglect करती है, decision making नहीं हो पाता, qualified manager की कमी होती है, तो यह आपके difference है, एक बार यह भी देख लीजिएगा, और centralized और decentralized, this will be very important, ओके, आगे आपके पास है type, मतलब आप किस तरह से फाइलों को arrange करते हैं, एक आपका method होता है, alphabetical topical filing system, इसमें क्या होता है, जो dictionary के word है, उनके according हम file को arrange करते हैं, जिससे उसका personal name या फिर last number यूज़ कर सकते हैं, कि किसी भी, मतलब राम के नाम की file है, फिर शाम के नाम की file है, फिर जै के नाम की file है, तो आप उसमें A to Z के अक्सर देखेंगे, कि कौन सा number पहले है, उसके बाद कौन सा है, उसके बाद कौन सा है, तो वो system होता है, alphabetical topical filing of the system, दूसरा आपका होता है, alphabetical in cloth media filing system, यहाँ पर क्या होगा, alphabet के साथ साथ हम उसमें sub category बना देते हैं, जैसे कि आपने A category लिखा, और उसके साथ sub heading लिख दिया, part number 1, फिर A का part number 2, A का part number 3, ऐसे करके हम उसमें sub heading बना देते हैं, इसको बोलते हैं, alphabetical in cloth media filing system, यानि आप alphabet तो use करी रहे हैं, प्लस उसमें जो है वो आप extra number भी use करते हैं, थर्ड है alphabetical geographical filing system, इसमें क्या होगा, आप जो classification कर रहे हैं, उन्दा basis of geographical location, ठीक है, आप वो जो file है, उसकी हमें need कब होगी, उस location के according उसको arrange करते हैं, यानि कि जिसको हमें जल्दी से search करना होता है, या file ऐसी है, जिसकी need हमें जल्दी पढ़ने वाली है, तो उसको पहले रखेंगे, और उसके बाद मतलब वो file रखी जाएंगे, जिसकी need थोड़ी time के बाद होगी, तो location के accordingly, state numeric filing system, यहाँ पर number system होता है, file को number दिया जाता है, 1, 2, 3, 4 करके इस तरह से, duplex numeric filing system, इसमें क्या होता है, आप जो भी amount of information ले रहे हैं, उसमें number के साथ साथ आपका alphabetical भी use होता है, या फिर आप इसमें decibel number system को भी use कर सकते हैं, chronological filing system, इसमें year base पर या date base पर file को arrange किया जाता है, जैसे जितने भी हमारे government record room होते हैं, वहाँ पर इससी तरह के system को follow करते हैं, chronological filing system को, क्योंकि वहाँ पर क्या भी year to year सारे record रखने होते हैं, और फिर उसे के accordingly हम चीज़ों को arrange अप करेंगे, आगे है alpha numeric filing system, इसमें क्या होगा, आप जो category बगरा use करते हैं, वो number and file दोनों के base पर use करते हैं, filing भी है और साथ में number भी है, दोनों के base पर उसको arrange करेंगे, clear, चलिए, तो ये था भई आप लोगों का filing procedure, इसमें आपके steps के एक बार देख लेते हैं, क्या-क्या steps होते हैं, first of all है order to file, पहले तो higher authority order देगी, file बनाने का, उसके बाद employee मिलकर उसे prepare करेंगे, third number पर shorting and filing होगा, मतलब उस file का कोई serial number होगा, या फिर एक alphabetical number होगा, follow up slip, मतलब कि आपका एक last step होता है, जिसमें ये बताया गया है, कि आपकी file complete हो गया, और उस पे एक slip लग जाती है, कि इस will be complete, वो follow up slip है, retrieval होता है, rechecking, कि आप उसको दुबारा से check out करते हैं, कि कोई mistake उसमें तो नहीं है, and then transfer of file, उसमें जो भी data बगरा है, उसको अगर हम transfer करना चाहें, तो duplication भी उसकी रख सकते हैं, and last उसका retention होता है, और उसमें हम उसको finalize करके जो है, वो report दे देते हैं, ठीक, तो this will be the steps of filing our procedure, यह आपको पता होना चाहिए, एक आपका digital record होता है, जिसमें सारा का सारा काम कैसे है, online, आप अपने computer में digital locker बगरा बना लेते हैं, और computer के अंदर इस सारा data store किया जाता है, उसे digitalization बोल दे हैं, चिक है, चाले, बस यह था आपका record बारा system, filing I think समझ आया होगा सभी को, मु किस में से मैं थोड़ा सा concept बता रहूं, क्या क्या आपको पढ़ लेना चाहिए, एक तुँ आप लोगोंने characteristics पढ़ लेने हैं, कि filing system में characteristics क्या है, centralization होना चाहिए है, decentralization पता होना चाहिए, और जो आपका procedure है, filing का steps है, very very important, और आपका यह alphabetical filing system और numerical filing system है, यानि जो हमने यह type पढ़ याना, इन में difference भी आ सकता है, जो filing arrangement के types है, वो भी आपसे पूछा जा सकता है, तो उसके coding ले उसको भी तयार कर लेना है, चलिए, अब हम बात करेंगे indexing document की, indexing आप लोगोंने सुना होगा, सुनी हुई term है, indexing, क्या होता है indexing में, हम पूरी record को ना पढ़ कर, उस ना easy हो जाए, it is an act of describing or classifying by index number or other symbol, document indexing is process of associating or tagging the document with a different searching term, आप उसको search करना जाते हैं, किसे भी file को या document को, तो search करने के लिए हम जो है indexing use करते हैं, अब जैसे आप कोई भी notes बनाते हैं, register बनाते हैं, तो उसमें क्या करते हैं, पहला page index का होता है हमारा, उसमें हम page number डालते ह हैं, topic का नाम डालते हैं, क्यों करते हैं, ताकि हम उसको easily जो है, उस page पर पहुंच पाएं, इसलिए किया जाता है, तो वैसे ही, office में इतनी सारी number of file हैं, तो हमें एक record बनाना पड़ेगा, जिसको indexing बोलते हैं, इस technique के जरिए, हम important file को easily क्या कर पाते हैं, locate कर पाते हैं, क्य indexing जो है, वो simple होना चाहिए है, economical होना चाहिए, and flexible हो, और quickly locatable हो, उसको easily आप क्या कर पाएं, locate कर पाएं, इस बात का ध्यान रखना होता है, तो वही सारे point आपके इसके importance में भी हैं, हम essential पढ़ लेते हैं, कि how should indexing system will be improve, किस तरह से आप indexing system को अच्छा कर सकते हैं, तो easily understandable हो, हाना, उसको असानी से आप पढ़ पाओ, इस तरह से index बना होना चाहिए, terms of operation economical हो, speed और efficiency का ध्यान रखें, hand to hand ये चलता है, जैसे आप filing करते हैं, उसके साथ ही आपका indexing भी चलता है, क्योंकि number of file अगर इकठी हो जाएंगी, तो उसमें आप indexing करना भी फिर possible नहीं होगा, तो वो साथ ही साथ आपका चलेगा, इसमें जो है, वो expansion को भी use किया जाता है, question आपका important यही बनेगा कि indexing system क्या होता है, उसके importance and उसकी advantage और disadvantage, इससे ज़्यादा examiner इसमें से नहीं पूछेगा, चीक है, तो आप लोगों को भी इसी पर focus करना है कि advantage क्या है और disadvantage क्या है, तो इसके advantage हैं, सबसे पहला तो location कि इसको locate करना बहुत ज़्यादा easy है, cross referencing आप इसमें check कर सकते हैं, और economical होता है, filing easier है, filing से ज़्यादा असान है, efficiency इससे बढ़ती है, और privacy maintain रहेगी, और आपका जो filing system है, वो systematize हो जाता है, अगर आप indexing को follow कर रहे हैं, ठीक है, तो यह चीज बगारा आपको पढ़ने की जुरूरत नहीं है, ठीक है, जो यह type बगारा दिये हुए है न, इसको आपको पढ़ने की जुरूरत नहीं है, इससे question paper में नहीं आते हैं, आप लोगों को सिरफ और सिरफ focus किस पर करना है, एक तो करना है quality of indexing, advantage of indexing, बस, इतना आप पढ़ ले काफी है, क्योंकि objective, meaning and function मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि similar से होते हैं, उसमें कोई जादा बड़ा difference हमें देखने को नहीं मिलता है, तो इसलिए indexing में only आपको एक्तो करना है कि qualities, indexing कैसे हो सकती है, quality क्या है, advantages और disadvantages, इन सारी चीज़ों से हमारा जो unit number 8 है वो complete हो ज होता है, आप document को किसी दूसरी party के सामने present कर रहे हैं, उसे हम बोलते है publishing, company ने data तयार करा है, file बनाई है, उसका indexing क्या है, तो उसका reason क्या है कि वो अपनी parties को, जैसे investor है, customers है, हमारे जो client होते हैं, उनको हम present करना चाह रहे हैं, तो publishing उस document को बोल देते हैं, इसके लिए हम अ Apple News, Facebook Instant Article, Adobe DPS Article, इस तरह की चीज़े जो है, वो publisher use करते हैं, ताकि आप figure out कर पाए number of activities को, ठीक है, इसके बाद हमारे पास publishing है, जिसमें 24 और जो है, चीज़े आपकी होती है, information, software, music, literature, other form of content to the general public, हम अपनी public को, उस चीज़ को disclose करने के लिए, इस तरह की चीज़े हैं, करते हैं, publishing platform अलग-अलग तरह से हो सकते हैं, वो जहां पर आप लोगों क्या कर रही है, popularly individual, अपना कोई important content जो है, वो देना चाहरा है, तो office management में क्या important हो सकता है, जैसे कि prospectus है, वो एक बहुत ही important document है, जिसे हम publish कर सकते हैं, इसके अलावा company का कोई publication में और क्या use हो सकता है company का जो agenda होता है, detail होती है, उसे चीज़े हैं, तो ऐसे चीज़े हैं, जो हम publish करते हैं, अपनी जो secret information है, उसको थोड़ी ना publish करेंगे, publish भी वो चीज़े करते हैं, जिसकी जुरूरत हो, ठीक है, digital publishing में आप अलग-अलग method यूँ करते हैं, जैसे e-book हो गया, magazines हो गई, report हो गई, या blog हो गई, हम अपनी चीज़े हो को manage करते हैं, digital publishing में आपका काफी अच्छा record रहता है, इसमें आप चीज़ों को अच्छे से alter कर सकते हैं, अपनी convenience के according, alteration करना possible है, ठीक है, और alteration in the sense के आप flexible हैं, बहुत जादा, अपनी according इसको change कर सकते हैं, importance क्या है इसकी, तो cost effective रहगा, और book creation करना थोड़ा easy है, reading experience मिलता है, publish करना और इसको edit करना बहुत easy है, distribution को analyze कर सकते हैं, wider reach इसमें देखने को मिलती हैं, but it's not a free, control नहीं है, and proliferation की problem हो सकती है, stream line publishing हो सकता है, information गलत publish हो सकती है, and computer equipment हमें बहुत ही महेंगे पढ़ते हैं, और उसकी हमें यहाँ पर जुरुरत होती है, social media platform आपके बहुत सारे हैं, पता ही होंगे भई social media तो, सभी को पता है, content publish करने का बहुत ही method है, अफिस में भी इसी तरह की चीज़े use होती है, youtube, instagram, facebook, whatsapp, यह सारे social media platform ही तो हैं, जिससे की company अपनी जो है important information, जो वो public के साथ share करना चाहरी है, उसे use कर रही है, youtube अपना channel बना लिया, instagram पर bloggers वगएरा use कर लिये, facebook हो गया, whatsapp हो गया, तो इन सारी चीज़ों से वो क्या कर रही है, communicate करती है number of person के साथ, type क्या है, blog post article हो सकता है, white paper हो सकता है, email हो सकता है, तो मैंने अभी आपको यही चीज़े बताने की कोशिश करी है, कि publishing में आप इन सारी बातों को यहाँ पर use करते हैं, एक बहुत है important concept है, portable digital file, pdf, pdf क्या होता है, non-physical document, आप इसका, मतब physical document नहीं है, बट online में यह सब कुछ है, आप क्या करते हैं, document को हर जगा carry out करके नहीं चल सकते, तो उसकी pdf बना लेते हैं, हना कहते हैं न, pdf provide करी है, pdf, सुना ही होगा सबी ने, तो office management के अंदर भी pdf को use करते हैं, ताकि detail को easily जो हो share किया जा सके, and इसमें आप acrobat नाम की जो website है, उसका use कर सकते हैं, document बनाने के लिए, बहुत ज़्यादा secure होता है यह, इसमें आप को बहुत ज़्यादा security मिलती है, multi dimensional है, convenient to use है, आप इसे easy से use कर सकते हैं, हना, यह आपके अलग-अलग यह computer की चीज़े हैं, यह आपने नहीं पढ़नी है, ठीक है, सिरफ इसमें से आप कोशिश करना, publishing के concept पर बात करों, और जो digital publishing है, वो आपके लिए important है, इसके अलावा जो types of content हम इसमें publish वगरा करते हैं, वो थोड़ा देख लेना, digital publishing देख लेना, इससे ज़्यादा इस chapter में से कुछ नहीं आएगा, ज़्यादा जो है वो filing और indexing important है, मुझे जहां तक लग रहा है, अगर question इसमें से आया, तो difference का सकता है कि filing, publishing और indexing, तीनों में difference क्या है, या फिर आप से short note में आ सकता है, कि publishing और filing note करके बताईए, तो इस तरह कि छोटे मोटे question जो इस block से बनते हैं, ज़्यादा मतलब कि landy ये block नहीं है, और नहीं ज़्यादा बड़े-बड़े question इसमें से पुछे जाते हैं, तो बहुती relaxation के साथ इसे कर ले रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे हम बढ़ रहे हैं अगले blocks पर, unit number 10, देखे, देखो इसमें आपको form के बारे में पढ़ना होगा, form क्या होता है, office form एक format होता है, जिसमें कोई standard document आपका fix किया गया हो, ठीक है, क्या किया गया हो, कोई standard document fix किया गया हो, उसे हम office form बोलते हैं, जैसे company customer से review लेना जाती है, about the product, office management में customer से product का review लेना जा रही है, तो उसके लिए क्या बनाती है, questionnaire बनाती है, तो वो भी एक आपका form ही तो है, उस form को fill up किया जाता है customer से, तो इस तरह की चीज़े यहाँ पर arrange होती है, I hope सबको पता ही होगा, form का दूसरा example अगर मैं दूँ, आप अपने college के अंदर form भरा होगा, तो वो भी एक document तो था, arrangement था, जिससे की detail ली जा रही है, तो office management में भी form fill up जुरूर होती है, form का और क्या यूज़ा, अग हमें office के लिए staff के नीड़ है, हमें office के लिए staff के नीड़ है, तो वो staff जो है, वो किस जरीए हम तक पहुंचेगा, form के जरीए ही तक पहुंचेगा, वो हमारे अंदर apply करेगा company के लिए, और तब ही वो हमसे interact कर पाएगा, तो form के importance कुछ इस तरीके से हमारे लिए हो जाती है, a form is defined an arrangement format which contain the standardized and structured document having the blank space for entering information, उसमें blank spaces रखे जाते हैं, ताकि जो जिससे हम information लेना चाहरे हैं, वो व्यक्ति उसको उसमें share कर पाएगे, ठीक है, चलिए, देखो, यहां पर आपको एक example दिया गया है, e format का, हो मैं यह, ठीक है, तो यह क्या करता है, communicate करना इससे easy रहता है, space restriction होती है, easily office operation हो पाते हैं, आप multiple और efficiency जो है office system की वो improve होती है, e form enjoy the following advantage, इसके advantage क्या है, तो पहला है economy, इसमें जो है economical रहता है, कोश जान नहीं होती, add it करना easy रह, आप इसको जो है add it easily कर पाऊँगे, obsolete stock नहीं होता, convenience to user, बहुत जादा conveniently आप इसे use कर सकते हैं, space वगरा की involvement इसमें नहीं है, information कोई confidential बनी रहती है, यानि कोई भी जो information है, वो आपकी leak नहीं होगी, वो आप तक ही रहेगी, सिमित रहेगी, e format इसमें use होता है, क्या तो इस तरह से, आप office form को use करते हैं, हमारे लिए इसके एक बहतरीन से क्या है importance, designing of office form, कैसे इसको बनाया जाएगा, सबसे पहले, ascertain करना पड़ेगा, behind the introduction, आप जब भी form बनाते हैं, तो उसके पिछे आपका logic क्या है, reason क्या है, वो आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है, इसके बाद self-explanatory title उसमें डालेंगे, कि आप किस तरह का form बना रहे हैं, उसका title तो दोगे, उसके बाद name and address of the department उसमें generate करेंगे, content डालेंगे, logical जो user point of view है, उसके regarding sequence डाल देंगे, information का, contact बगएरा इस तरह का, और sample बगएरा डाल देंगे, instruction डाल देंगे, innovation कर सकते हैं हम उसमे, size बगएरा चेक आउट कर लेंगे, तो इस तरह से हम अपना office का जो form है, वो तयार कर सकते हैं, आप इसमें example भी दे सकते हो, देखो ये आपका एक format है किसका, inventory department का, inventory department ने एक form तयार कर रहा है, जिसमें tool के बारे में जानका रही है, कि वह number of tool हमें कितने जुरूरत है, tool का नाम है, उसका ledger number, supplier को न, purchase क्या है, quantity कितनी है, unit कितनी है, total amount क्या है, condemnation क्यों हुई, remarkable है, signature of the technical commenting, तो इस तरह से एक form generate हुआ है, to obtain the information of inventory, इस तरह से चीज़े होती है, I hope समझ में आ रहा होगा, वही form का मदलब है, आपर क्या है, चलिए, तो what are the use of form in office, form हम use क्यों करते हैं, importance क्या है, एक organization के structure में इसके importance क्यों है, तो functional के लिए important है, हाना, अलग-अलग department different different function कर रहे हैं, तो वो function उसके किस तरह से होंगे, उसको perform वो कैसे करेगा, तो उसके लिए Google Forms की जुरूरत पड़ती है, हाना, feedback form, inquiry form, इस तरह से, business transaction में यूज हो सकता है, जैसे sale, organization में यूज हो सकता है, for medical form, tour form, हाना, performance appraisal form, इस तरह से, a form online generate होता है, paper form manually बनता है, single copy form, जिसमें सिरफ resource, जो है वो, recruitment के लिए होता है, multiple copy form, जिसमें 2 से ज़्यादा आप copy fill up कर सकते हैं, जिसमें सिरफ department में use होता है, continuous paper form, जो fan folded form होता है, ठीक हैं, तो इस तरह से हैं, उसके बाद internal office form आगया, जिसमे organizational form आएंगे, जो organization अपने day to day working या, उनको complete करने के लिए, जो form generate करती रहती है, वो इसमें आ जाएंगे, accounting form में आपके अलग-अलग हैं, जैसे text का form हो गया, worksheet हो गई, pay sleep हो गई, tour advance हो गया, medical reimbursement हो गया, house building advance form, LTC form, तो ये सारी चीज़े हैं, जो आपको वैसे terms के बारे में तो text में भी पढ़ाई है, application, performance app, job description, stationary requirement, requisition, तो इस तरह के आपके application form के अंदर चीज़े आ जाएंगे, समझ में तो आई रहे होंगी सारी चीज़ें, कोई मुश्किल वाड़ा तो मुझे लगनी रहा, कि वही form का concept मुश्किल है, क्योंकि ये ऐसे normal से चीज़ें हैं, जो हम अपनी life में भी use कर रहे हैं, उसको बस office के कामों से हमें connect करना है, और कुछ नहीं करना है, ठीक है, और अभी तक जितना मैंने पढ़ा दिया है न, अगर आपने इन blocks को भी कर लिया, तो वही काफी है, पांच block हमने पढ़ लिया है, ये पांचवा block चल रहा है हमारा, पता है न आप लोगों को, और overall इतना ही slayvers आपको करने की जरूरत होती है, वो तो मैं extra भी आपको करवा देता हूं, कि इन केस आपको question चूज करना हो, तो उसमें आपके काम आ जाए, बाकि overall the slayvers हमारा हो गया है, मेरी तरफ से, इतना अगर आप पढ़के चले गए तो बस बल्ले बल्ले है, समझ जाना, एपेपर आपका इतना अच्छा होएगा कि बस क्या ही पुछ होगी, external contract form, यहाँ पर क्या होते है, commercial organization, जब कोई भी agreement करती है, कोई trade agreement करती है, तो उसमें इसका यूज होगा, जैसे creditor और customer के लिए, हम credit के लिए कोई भी transition कर रहे हैं, तो उसमें हम supplier को, या इनको invoice देते हैं, order form में आपका इस तरह से order form generate होता है, मंगवाया है, कितनी quantity में मंगवाया है, price आप क्या expect कर रहे हो, इस तरह से, different type of field, फिल्ड बगएर छोड़ो, यह छोड़ो आप, यह तो आपने computer में भी पढ़ा होगा है, मैंने साथ computer में Excel में किरा था न, कि आप जब भी एक file बनाते हैं, एक record बनाते हैं, या एक sheet बनाते हैं, तो उसमें क्या-क्या content यूज होगा, name यूज होगा, contact यूज होएगा, नेचर में, तो इससे अब advantage और disadvantage बनाना, बहुत ही important हो जाता है, और useful भी है, असान भी है, हाना, easily आप बना भी सकते हो, देखो, office management कुछ भी खास paper नहीं है, मैं इसको सबसे easy मानता हूँ, क्योंकि वही office management सिरफ management भी करना है, और management पढ़ते पढ़ते तुम, आप लोग जो है, final year में आगे हो, ठीक है, management आपने कितना पढ़ा होगा है, तो बस चीजों को relate करना है, अगर आप एक commerce student है, relate करना सिखो, सब को चापके cover हो जाएगा, अगर आप relate करना जानते हैं, subject को subject से connect करना आपको आना चाहिए है, subject to subject connect होना आना चाहिए, हाँ मैंने ये term वहाँ पर पढ़ी थी, तो इसका मतब ये था, commerce में ये ही चीजा आपको सिखाई जाती है, कि आप different different concept गो किस तरह से अपनी life में implement गर रहे हैं, समझा रहे हैं, तो ऐसे करके, office form में advantage और disadvantage का concept आपने कर लेना है, देखो, एक कोशन है, कोशन नमबर third, कि what are the common type of form used in office organization, internal और external office form के example, आपसे पूछे जा सकते हैं, इसके अलावा advantage और disadvantages क्या हैं, कि हम organization में से use क्यों कर रहे हैं, electronical form आपसे पूछा जा सकता है, तो ये कुछ कोशन है, जो examiner के दिमाग में रहते हैं, जो पूछ लेता है, इतना अगर पूछ ले तो कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद अगर मैं office stationary की बात करता हूँ, तो इसमें सिरफ आपको ये याद करना है, कि stationary कौन से use होती है, what are the stationary used in a office, एक office building में कौन से कौन से stationary जो हम use करते हैं, तो जैसे आप घर में stationary use करते हैं, वही तो आपकी office की stationary है, हाँ ना, वही तो है office की बी, कोई अलग थोड़ी ना है, अब जब घर पर आपने कोई भी project बनाना है, तो उसके लिए pages चाहिए होंगे, file चाहिए होंगी, तो वही file ने office में ये जो हो रही है, stationary के नाम पर pen pencil, erasers, opener, यही चो होता है, बस थोड़ा साइसी को सोचना है, कि stationary कौनसी कौनसी use करोगे, तो बस paper में आप सो यही पूछा जा सकते हैं, कि office के अंदर कौन कौनसी stationary use की जा सकते हैं, ज़्यादा इसमें detail में कुछ पूछने वाड़ा कुछ है नहीं, देखो, सबसे पहले है papers, जिसमें आप कोई लिखोगे, हाना लिखने का matter हमारा होना चाहिए न, तभी तो लिख पाऊगे, तो paper ही सबसे ज़्यादा important, दूसरा है writing, pen, pencil, permanent marker, sketch pen, printer, इस तरह से, file and folder, जिसमें आप अपनी file को, document को अच्छे से रख पाऊ, diary, ताकि important notes वगएरा उसमें use किये जा सके, desk calendar, हाना एक office table में calendar जुरूर रखा होता है, calculator, ताकि आप calculation कर पाऊ, इसके बाद stationary जैसे pen drive, scissor, paper weight, scale, glue, sticky slip, pen holder, paper tray, हाना इस तरह की चीजें हैं, जो हम इसमें use कर सकते हैं, समझा रही हैं, यह आपके सारे stationary items हैं, और तुम्हें क्या करना है, selection बड़ा और कर लेते हैं, कि selection of stationary किस तरह से करते हैं, हमारा पहले तो यह देखेंगे कि business कैसा है, चोटा बिजनस है, बड़ा बिजनस है, उस हिसाब से देखेंगे, और अपनी cost effectiveness को भी देखेंगे, हमारा cost कम आए, कम से कम cost में हम इस चीज़ को follow up कर पाएं, हमें इतने effort करने हैं, कि stationary जो है, वो एक competitive price में हमें मिल पाए, utility, जो supplier है, उससे stationary जो हम ले रहे हैं, उसमें utility हमें कितने मिलेगे, कितने दिन तक वो stationary हम use कर पाएंगे, तो उसको भी ध्यान देना है, durable, economical price तो होना ही चाहिए, साथ में, वो आपका कितने time तक, उसमें quality मतलब क्यासी है, superior quality stationary की must है, quality मतलब branded stationary ही use करनी है, duplicate नहीं use करनी है, तो यह आपका stationary है, basic है बिलकुल, कोई ज़्यादा rocket science इसमें नहीं है, कोई मतलब problem वाड़ा, इसमें कुछ है ही नहीं, है क्या इसमें, यह देखो principle सिखा रहे हैं आपको purchase के, भई जब आप purchase करने जाते हो, तो आपको क्या-क्या सोचना है, जैसे कि तुमने कभी purchase ही नहीं कर रही हो, कर रखी है ना सभी ने purchase दो, तो बस आये ही मान के चलो, कि आप बन गए हो office के salesman, हाणा, sorry salesman नहीं, आप जो हैं एक clerk की तरह काम कर रहे हैं, और आपको जो बोस ने कहा, कि भई जाओ और यह यह समान लेकर आओ, साथ में बिल ले रहा ना, तब जब आप वहाँ पे stationery shop पे जाओगे, तो क्या क्या सोचोगे, quantity सोचोगे, भई हाँ यह समान मगवा रख्या, इजनी quantity में है, तो right quantity होनी चाहिए, quality होनी चाहिए, quality consciousness रखेंगे, time पर आप stationery को available करवा पाओ, price सही होना चाहिए, source, supplier आपका सही हो, place, जहां से आप समान लोगे, वो vendor बिल्कुल selected होना चाहिए, ठीक, careful handling इसमें हो, housekeeping बहुत अच्छी हो, principle of requisition, जितनी requirement उतना ही stationary, access में नहीं लेके आना है, effective stock control system होना चाहिए, तब ही हम इसको, usefulness के साथ use कर पाएंगे, बस, ये तुमारा stationary है, कुछ है इसमें, कुछ भी नहीं है, बोलो, बताओ, कुछ है क्या अलग, या मुश्कील है, बताओ, लग रहा है कुछ difficult, कि भई हाँ, ये तो बहुत ही मुश्कील है, हमने तो कभी पढ़ा ही नहीं, कुछ ऐसी टर्म है इसमें, ओफिस में, कुछ भी नहीं है, पता नहीं क्यों हवा बना रखा था कभी से, कि ओफिस का slayvals नहीं हुआ, revise नहीं हुआ, तो लो भई, होगी revision, चीक है, छलिए, अब आगला चैप्टर है बारवा, unit number 12, देखो इसमें क्या है, अब इसमें mail है, अब mailing procedure, क्या बताऊना आपको, आप सबी को, आज की दुनिया में, कोई भी ऐसा वेक्ती नहीं होगा, जिसको mail करनी नहीं आती हो, है कोई ऐसा, नहीं है, तो यहाँ पर mailing के उपर है सारा, कि mail को भीजा कैसे जाता है, mail receive कैसे होती है, mail को भीजने का तरीका क्या है, mail को construct कैसे करते हैं, यह सारी चिज़े इसमें आएंगे, कुछ भी नहीं है, मतब यह blog तो, आपके free के number है, free के number आपके यह, कुछ भी नहीं है इसमें, free के number लेकर जाओ, एक बार पढ़ो, और number आपके हाथ में, mail का काम क्या होता है, communication का काम होता है, relationship maintain करता है, employer और employee का, permanent record है, इसको हम delete बगारा नहीं करते हैं, sequence of event इसमें बताया गया होता है, brand ambassador इसके कुछ होते हैं, centralized और decentralized तो यह वही वही चिज़े हैं, जो हमने पिछे पढ़ी थी, कि centralized क्या होता है और decentralized, तो मैं इसको दवारा से नहीं बताऊंगा, meaning इसका, mail room equipment and accessory, जब आप mailing कर रहे हैं, तो उसके लिए accessory की जुरूरत कौन सी होगी, तो mechanical devices हमें यूज करने होते हैं, और उसके फाइदे क्या है, time बचाता है, work को accurate बना देगा, mailing operation करना थोड़ा efficient होता है, base stage नहीं होबाती, और misuse नहीं होता है, monotony और mailing operation यूज होता है, फिर इसमें आपके पास mail करने के लिए machine है, जिसका नाम है letter opening machine, जिसमें आप electronically speed से काम करते हैं, और 100 to 500 letter, पर minute उसमें type कर सकते हैं, एक होता है number and dating machine, जिसमें number और date mention होता है, ये वाड़े, जिससे आप number डालते हो और date डालते हो, folding and inserting machine, जिसमें आप sheet को fold up करते हैं, ये सारी machine हैं किसमें use होती है, mail को construct करने में, mail envelope में ही तो जाएगा, sealing machine, जिसमें आप उसको seal कर देते हैं, जो आपका document है, mailing scale, ये ascertain करना कि outgoing mail की weightage कितनी है, addressing machine, जिसमें address डाला जाता है envelope के, देखो पितना असान कर दिया mail, mailing का और proper मतलब department ही बना हुआ है, जो सिरफ और सिरफ ये ही काम करेगा, mail को receive करना, mail को send करना, envelope के जर्ये किया जाता है, एक mail तो होता है, जो digital होती है, और एक mail आपके इस तरह से भी होती है, जहाँ पर mail को paper format में जो है, वो एक दुसरे को supply करते हैं, समझ रहे हैं, चलिए, this will be method of courier, courier आया, courier, है वही, courier, courier भी तो हम use कर रहे हैं, sending the mail through post, post के through भी हम इसे use करते हैं, जैसे banking हुआ, insurance हुआ, remittance हुआ, postal services, revenue stamp, तो यह कुछ तरीके हैं, जिससे की post office के जरिये, हम अपना mail, send वगरा कर देते हैं, speed post, जल्दी से जल्दी, जब आपे आपको, एक mail पहुँचाना होता है, तो उसके लिए क्या use करते हैं, speed post use करते हैं, I hope आपको पता भी होगा, बस, यह तुम्हारा mailing वगरा है, उसमें कुछ खास तो मुझे दिखनी ना, बाकि यह थोड़ा सा यह देख ले ना, inward और outward mail, जैसे mail जब आती है, तो उसके तरीके क्या हैं, और जब mail को जाती है, मतलब कि outward mail होता है, तो कैसे होगा, on the basis of means of transmission, तो हमारे पास paper mail होता है, और electronic mail होता है, पेपर mail अभी मैंने example दी थी, paper के रूप में होता है, courier बगारा, यह सारे आपके paper mails है, electronical mail जहाँ पर आप digital media यूज़ करते हैं, inward mail है, जो सिरफ receive की जाती है, organization में, outward, जो किसी को stand करते हैं, inter departmental, एक department, दूसरी department को stand कर रहा है, enter department, return communication होता है, same department में, चिक है, तो यह कुछ classification भी आपको दिये गए है, पहले इसमें क्या होता है, mail को receive किया जाता है, जब आप inward mail का procedure पढ़ रहे हैं, mail को sort करते हैं, बेश में यह देखा जाएगा, कि आपके लिए information कौन से ज़्यादा important है, चिक है, इसके बाद official mail को open करते हैं, उसको examine करेंगे, then उसका record देखते हैं, incoming mail का, date stamping देखते हैं, segregated or distributed, and then follow up, उसका reply भेज़ दोगे, आप follow up कर दोगे, ठीक है, और, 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 outward mail के देख लीजे क्या है, outward mail में पहले reply को, तयार करना पढ़ता है, suitable, उसके बाद outgoing letter का collection देख सकते हैं, mail outward register है, जिसमें हम इसे use कर सकते हैं, inserting करते हैं mail की, और envelope तयार करते हैं, उसके एड्रेस लिखते हैं, उसके बाद उसको delivery के लिए भीज़ देते हैं, तो ऐसे करके आपका, inward outward mail का जो है, वो तरीका है, जो आपको यहाँ पर use करना है, तो important है mail room equipment, ठीक है, इसके बाद तुमारा जो important बनता है, वो है steps to be, selling an email, ठीक है जी, और incoming mail का जो concept है, important है, outgoing वाड़ा भी पूछ सकता है, तो दोनों concept पड़ लेने हैं, चलिए, तो यह था भई, overall इस chapter में, I hope सब कुछ clear हुआ होगा, सभी को, अब मुझे नहीं लगता कि, इस chapter में, yes block में कोई दिक्कात हो नहीं, अगर कोई problem है भी, तो शामवाई class में पूछ लीजिएगा, हम doubt session रखेंगे, साम को, उसमें आप पूछ लेंगे, चलिए, तो आज की class को यहीं तक रखते हैं, thank you so much everyone, thank you so much,